चलिए आज हम बात करेंगे कि अगर आप Instagram उज़ करते हैं और Instagram को हमेशा हमेशा के लिए डिलेट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Instagram का एकाउंट हमेशा हमेशा के लिए कैसे डिलेट कर सकते हैं अगर आपका बहुत Instagram एक से अधिक एकाउंट आपके पास है तो उस एकाउंट को अगर आप डिलेट यानि रिमूब करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको ही बताएंगे कि अगर आपके पास Instagram एकाउंट है और Instagram यूज करते हैं और काफी पुराना है या चाहिए एक से अधिक आपका एकाउंट है तो उस एकाउंट को आप डिलेट हमेशा हमेशा के लिए डिलेट करना चाहते हैं या रिमूब करना चाहते हैं या ऐसा कोई situation आजाता है उस situation के कारण आपको कोई problem या कोई ऐसे महल आजाती है जो कि आपको डिलेट करना पड़ता है तो कैसे आप अपने Instagram को हमेशा हमेशा के लिए एकाउंट को डिलेट या रिमूब कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको पूरी जनकारी रहेंगे कि अगर आप अपना Instagram एकाउंट डिलेट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं हमेशा हमेशा के लिए तो चलिए हम आप चलते हैं अपने इस्टागराम एकाउंट पर और वहां से हम आपको पूरपली और लाश तक बताएंगे ताकि आप अपने एकाउंट कैसे हमेशा हमेशा के लिए डिलेट या रिमूब कर सकते हैं जैसे हमारे Instagram है हम यहां से ओपन कर लेंगे तो फाइनल हमारे Instagram होगी हो गया ओपन होनें के बाद हम क्या करेंगे हम अपना एकाउंट पर चले आएंगे एकाउंट आप जहां भी आपका एकाउंट है एकाउंट है नीचे एकाउंट मिलाती है इस पर आपको क्लिक कर देना होगा यह आपको एकाउंट पर आ जाना है और इस एकाउंट को हम आज हमेशा हमेशा के लिए डिलेट करके दिखाऊंगा कि कैसे आप जो कि अपने इस्ट त्रीडॉट का option मिलती है त्रीडॉट वाले option पर आपको finally click कर देना है उसके बाद आपको यहां एक setting का option मिलती है मैं बीना कोई क्लिक करने के बाद अब यहां आपको अपसर मिलती है report problem account status help center यहां आपको help center का option यहां भी मिल जाती है तो आपको help center वाले पर जो की click कर देना होगा चलिए हम यहां help center वाले पर click कर देते हैं अब जिससे हम क्लिक करते हैं तो हमारा अगला page खुल कर आ गया यहां थोड़ा सा आपको basic से और अच्छे तरह से देखना होगा थोड़ा सा भी अगर आप यहां mistake करते हैं तो बहुत सारे लोग यहां confusion यहां मतलब गबड़ा जाते हैं तो यहां आपको थोड़ा धिहान पूर्वक से आपको देखना होगा यहां एक option मिलती है देख सकते हैं जो की how to restore account to the we delete for my Instagram account तो आपको यह option देखने के लिमिल जाती है तो आपको क्या करना होगा फाइनली इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा यानि इस पर आपको क्लिक कर देना होगा देख सकते हैं मैं थोड़ा सब व्यसक से यहां दिखाता हूं how to restore इस पर आपको क्लिक कर देना होगा अब जिसी क्लिक करते हैं तो अब यहां आपको समस्या बहुत सारह हो जाती है त सब्कस करेंग Thai काशलें धिरवी यहां सबको डिलेट नहीं होगा अब ही और आगे चलना है आपको जल्दबाजी नहीं करना है अब यह डिलेट नहीं होगाइकाउंट यह आपको प्रोसेस क्लिक कर देना होगा तो चलिए हम यहां से क्लिक कर देते हैं अब जिसी क्लिक करते हैं तो यहां आपको मिलाती है Android help computer help iPhone help mobile browser help mobile browser के एक option मिलती है mobile browser वाल अप्षन पर आपको क्लिक कर देना होगा आप जिसी क्लिक करते हैं तो फिर अगला पेज होकर आगया इस वीड़िएो को धियान पूलबक्त से देखिएगे थोड़ासा इस आपको बैसिक से देखना पड़ता हैं तो थोड़ासा भी अगर आप को समझ में नहीं आप आपाएगा अगर अभी तक हमाचान पर नए है तो हमाचान को ज़रू subscribe किजिए और like किजिए और जो भी समस्या से अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे comment कीजिए इसका reply करने से पहले सोचते हैं कि हम कॉपी कर लें डाउनलोड कर लें तो यहां आपको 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 क्लिक कर देना होगा यहां मोबाइल ब्राउजर हेलप पर किलिक कर देना होगा तो जल्य हम से आप जिसे क्लिक करते हैं फिर एलप को करते हैं तो इसे हुसे फिर देख लेंगे उसके बाद हम फिर शम्चान करते हैं निची यह और आजिए अब यहां आपको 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 मिलते हैं है देख सकते Instagram.com from a mobile browser फिर से मैं repeat कर देता हूं Instagram.com from a mobile browser तो इस पर हम click कर देंगे जिसी हम click करते हैं तो अब यहां आपको फिर से हम मिल जाती अप्षन फिर से यहां आपको option मिल जाती है delete your account delete your account का option मिलती है तो finally आपको इसी पर click कर देना होगा चलिए हम click कर देते हैं अब हम जिसी यहां से click करते हैं तो इसके बाद यह कह रहा है हवियर डो यू वान टू डिलेट आपका ID यहां देखने के लिए मिल जाती है उसके बाद यह कहने का मतलब इसका यह कह रहा है कि आप किस रिजन से अपना Instagram एकाउंट करना चाहते हैं आपको यहां रिजन देने के लिए आपको यहां जो कि यह box मिल जाती है देखने यह box पापको क्लिक कर देना होगा आपको आपको region देखने के लिए मिल आती है पर वैसी concept यह जो भी है आप यहां से आपको चूच कर लेना है चली हमें कोई सी चूच कर लेते हैं यह अपना region चूच कर लिए अब region चूच करने के बाद आप यहां से क्या कर रहा है यह का recent your password आपको आपको recently यहां पासवर्ट डालना होगा जो भी अगर आपके पास पासवर्ट है यानि इस्टागराम को जो भी आपका पासवर्ट है आपको इस बॉक्स में डालना हो होगा डालने के बाद यहां आपको डिलेट आपका आईडी देखने के लिए मिल रती है जो कि आपका ये डिलेट हो जाएगा यह कह रहा है योर प्रफाइल एंड एकाउंट डिटेल से वील दा हाइड यूनिट नॉमबर 2722 के एंड डिलेट अंड डिटेल तो ये कह रहा है कि अगर आपको पासो डाल कर उसके बाद फिर से आपको डिलेट आईडी पर ये आपको म अपना पासवर्ण डालेंगे ये हमेशा के लिए एकाउंट हमारा डिलेट हो जाएगा पत हमें डिट करना नहीं है मैं आपको प्रेतीक्री ये बताया है बता है कि कैसे आप अपना डिलेट कर सकते हैं बहुत लोग डिलेट करना चाहते हैं तो तो हमारी डिडिवेज सस्क्राइब कीज़े फिर मिलते हैं नेक्स्ट उडियो में